सो गाइस, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप WhatsApp पर यूज़ करते हैं और WhatsApp पर आपको कुछ इस तरह से आ जाता है, this account is not allowed to use WhatsApp, chats are still on this device. आपका WhatsApp account जो है बैन कर दिया जाता है, आपको प्रॉब्लम हो गई है, आप WhatsApp को यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसे में आप कैसे अनबैन करेंगे अपने WhatsApp को, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना और अपने फ्रेंड्स के साथ भी वीडियो को शेयर कर देना। तो कुछ इस तरह से आपके सामने इंटरफेस आ रहा होगा, ठीक है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पर ट्राई न्यू नंबर का ऑप्शन, यहाँ पर ऑप्शन आ रहा होगा आपके मोबाइल में, तो आप ट्राई न्यू नंबर कर सकते हैं। अदरवाइज आपको क्या करना है वो भी जान लीजिए। आपका जो WhatsApp है यहाँ पर उस पर लॉन्ग प्रेस करना है और यहाँ पर ऐप इन्फो पर आ जाना है और यहाँ से उसका क्लियर ऑल डेटा कर देना है। याद रखिए आपको WhatsApp का क्लियर ऑल डेटा करना है। जैसे आप WhatsApp का क्लियर ऑल डेटा कर देंगे, देन उसके बाद आपका WhatsApp किस तरह से आपको देखने को मिलेगा, उसका इंटरफेस कैसे आपको देखने को मिलेगा, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये जस्ट आपको मैं समझाने के लिए कर रहा हूँ। आपको जो आपका WhatsApp आप यूज़ कर रहे हैं उसी को ऐसे क्लियर डेटा करना होगा। जैसे आप अपने WhatsApp का क्लियर ऑल डेटा कर लेंगे, जो आपका ओरिजिनल WhatsApp है, जब आप क्लियर ऑल डेटा कर देंगे कुछ इस तरह से आपके सामने इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, थ्री डॉट पर क्लिक करना है, हेल्प पर क्लिक करना है और फिर आपके सामने दूसरा इंटरफेस यहाँ पर ओपन हो जाएगा। आ, कुछ इस तरह से आपके सामने इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर आपको नीचे देखने को मिलेगा this doesn't answer my question, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप इस पेज पर आ जाएंगे कुछ इस तरह से। अब यहाँ से आपको क्या करना है वो जान लीजिए। सॉरी ये बैक हो गया, इसको फिर से जाते हैं हेल्प पर। हेल्प में आने के बाद यहाँ पर this doesn't answer my question, then उसके बाद यहाँ पर डिस्क्राइब योर प्रॉब्लम, मतलब अपनी प्रॉब्लम बताइए, आपकी प्रॉब्लम क्या है। आपका अपनी प्रॉब्लम है कि हमारा WhatsApp बैन कर दिया गया है, तो यहाँ पर एक रिपोर्ट सबमिट करनी है, वो रिपोर्ट देख लीजिए क्या है। ये कुछ इस तरह से है, पूरा पढ़ लीजिए। Dear WhatsApp team, I always follow your community guidelines but you ban my WhatsApp account by mistake, please review back my account and please give it to me. I was very important for me, it was very important for me, you ban my account of this phone number. यहाँ पर आपको फ़ोन नंबर वगैरह सब लिख देना है अपना, और my email address, email address वगैरह लिख दीजिएगा, और थैंक्स WhatsApp टीम इतना लिखना है आपको। देन उसके बाद यहाँ पर ऐड स्क्रीनशॉट, आपकी जो प्रॉब्लम का स्क्रीनशॉट है वो यहाँ से आपको अपनी गैलरी से ले लेना है और यहाँ पर ऐड कर देना है। ये प्रॉब्लम थी हमारी, मैंने स्क्रीनशॉट ऐड कर दिया। उसके बाद आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने ये बहुत सारे क्वेश्चंस आ जाएंगे। आपको यहाँ पर this doesn't answer my question पर क्लिक कर देना है। अब आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा, आप देख लीजिए। आपको दिखा रहा है यहाँ पर जीमेल। अब यहाँ पर आपको रिडायरेक्ट हो जाओगे आप जीमेल पर। जीमेल पर आपको क्लिक कर देना है।
जैसे आप यहाँ पर जीमेल पर क्लिक करते हैं, आप कुछ इस तरह से रीडायरेक्ट हो जाते हैं जीमेल पर। अब आपको क्या करना है, जो रिपोर्ट थी आपकी यहाँ पर आ चुकी है। आपको यहाँ पर फ़ोन नंबर है तो आपका फ़ोन नंबर वहाँ नहीं लिखा था तो यहाँ पर आप आकर लिख सकते हैं my email address, email address यहाँ पर लिखिए। और देन नीचे आप देखेंगे तो आपका जो है सपोर्ट इन्फो मिल जाएगी, सारी डिटेल आपके फ़ोन वगैरह की भी मिल जाएगी आपको। और यहाँ से इस रिपोर्ट को सबमिट कर देना है आपको, ठीक है। याद रखिए एरो का निशान है, यहाँ से सेंड कर देना है, इस रिपोर्ट को सबमिट कर देना है। फिर आप देखेंगे आपका जो है विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स WhatsApp जो है बैन कर दिया जाएगा। और आपको यहाँ पर जो है फ़ोन नंबर वही लिखना है जो आपका बैन किया गया है, जिस वो जो जिस नंबर से आप WhatsApp चला रहे थे वही सेम नंबर लिखना है जो बैन किया गया है। और यहाँ पर ईमेल एड्रेस ऐसा लिखना है जो आपके मोबाइल में यहाँ पर आपने डाल रखा हो, क्योंकि फीडबैक आपको यहाँ पर मिल जाएगा कि WhatsApp आपको रिप्लाई कर देगा उस मेल एड्रेस पर। सो गाइस, बस आज की वीडियो में आपको यही बताना था। होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you all.